जय हिंद जय भारत दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका भाई जो बताने वाला है वह है तत्व। आखिर यह तत्व होता क्या है? तो बस आपको कुछ करना नहीं है, आप यहाँ पर गौर कीजिएगा। अगर साथ ही आपसे पूछ दिया जाए कि तत्व किसे कहते हैं, तत्व क्या होता है, तत्व की परिभाषा दीजिए, या तत्व से आप क्या समझते हैं, इन सब बात आपके किताबों में लिखे होते हैं। तो यहाँ पर जो मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा वो आपको बहुत ही हेल्पफुल है और आपके काम लायक है। तो आज के इस वीडियो से जो मैं आपको सिखाऊंगा, वादा है कि आप कभी भूलेंगे नहीं। तो यहाँ पर आप देखेंगे, और हाँ यार, समझना और ना समझना तो सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है तत्व। तो तत्व यानी इंग्लिश में बात करें तो एलिमेंट। तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है, तो एलिमेंट यहाँ पर लिखा हुआ है। तो तत्व का इंग्लिश क्या होता है, एलिमेंट। तो यहाँ पर elements भी बोल सकते हैं, क्योंकि तत्व यानी ज़्यादा होंगे तो आपको तो पता ही है। तो यहाँ पर बात करने वाले हैं क्या तत्वों के बारे में। तो मैं आपको जो परिभाषा दूंगा आप सबसे पहले यहाँ पर लिख लीजिए, और तब मैं आपको मतलब ऐसा ऐसा परिभाषा दूंगा ना यार कि आप बहुत ही इजीली समझ पाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने बहुत ही आसानी से लिख रखा है कि तत्व वह शुद्ध पदार्थ है। यहाँ पर मैं कॉलर चेंज करता हूँ, आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसे किसी भी विधि द्वारा दो या दो से अधिक, दो या दो से ज़्यादा भी भागों में इसको तोड़ा यानी बांटा नहीं जा सकता है, और जिसका गुण अलग-अलग हो। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि तत्व वह पदार्थ होता है। गाइस कहने का मतलब यह है कि आपको पदार्थ पता है, तो साथ ही पदार्थ को सिंपल से आप समझेंगे। तो मैंने वीडियो ऑलरेडी बना चुका है। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको पदार्थ की छोटी सी पहचानने की ट्रिक बता रहा हूँ। तो यार पदार्थ हम किसको कहेंगे, जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान हो, आप उसी से आप यहाँ पर हिसाब लगा लीजिए। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो तत्व वह शुद्ध पदार्थ होता है, शुद्ध यानी प्योर, ठीक है। आप यहाँ पर पदार्थ अगर समझे होंगे ना तो बहुत ही आसानी से आपको समझ आएगी। तो तत्व गाइज वह शुद्ध यानी ऐसा वो होता है पदार्थ, इतना प्योर होता है ना, तो वह प्योर पदार्थ ऐसा होता है जिसे किसी भी विधि द्वारा, आप दुनिया की कोई भी विधि ला लो, यानी रासायनिक विधि या भौतिक विधि द्वारा इसको, यानी आप ऐसे समझिए कोई यहाँ पर क्या है, एक पदार्थ है, ठीक है, यानी क्या है यहाँ पर एक क्या है, शुद्ध पदार्थ है। और ज़रा सा पेन की कलर हम ऐसे करते हैं, यहाँ पर शुद्ध पदार्थ है, ठीक है। और इसको जब हम तोड़ेंगे ना तो दो यानी दो को यहाँ पर हो जाएगा, दो या दो से अधिक भाग में ये नहीं टूटेगा। तो ये आपको क्या कहलाएगा, यही आपको कहलाएगा तत्व। जी हाँ साथी, आपको तत्व समझ आई कि नहीं आई, और जिसका गुण अलग-अलग भी हो तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं। जैसे अगर बात करें, यहाँ पर मैंने लिख रखा है लोहा, आप समझिएगा कि लोहा हमारा क्या होता है, धातु होता है, यानी तत्व होता है ये भी। तो लोहा, सोना और ऑक्सीजन, इन तीनों को देख करके आपको क्या लग रहा है, इन सब का गुण एक ही है? नहीं मेरे प्यारे साथी, यहाँ पर इन तीनों का जो गुण है ना, सबका अलग अलग है। जैसा कि आप सबको बहुत ही आसानी से ये पता होगा। जैसे लोहा क्या होता है, तो लोहा आपको ज़्यादा चमकदार नहीं होता है, और सोना क्या है, तो सोना उससे ज़्यादा चमकदार होता है और उससे कीमती भी होता है, तो इसका गुण क्या है, अलग है। और ऑक्सीजन इन दोनों से क्या है, बहुत अलग है, तो इनका गुण क्या होता है गाइज, अलग अलग होता है। तो अगर आप तत्वों की परिभाषा बहुत ही आसानी से लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने लिख रखा है तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसे किसी भी विधि द्वारा मतलब इसको तोड़ा नहीं जा सकता है, तो वही आपका होता है तत्व। तो और भी सिंपल सी अगर आप परिभाषा को देखना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर नीचे और भी आसानी से मैंने लिख रखा है। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो बहुत ही आसानी से मैंने लिख रखा है कि तत्व वह पदार्थ है जिसको दो या दो से अधिक मतलब भागों में अलग, यहाँ पर मैंने क्या लिख रखा है कि दो या दो से अधिक अलग अलग पदार्थों में विभाजित यानी तोड़ा नहीं यानी किया जा सकता है। कहने का मतलब यह है, आपको तो मैंने पीछे अभी ही बताया है कि तत्व वह पदार्थ होता है जिसको दो या दो से अधिक भागों में तोड़ा नहीं जा सकता है किसी भी विधि द्वारा। और भी आप सिंपल से समझेंगे तो मैंने यहाँ पर और भी लिख रखा है, क्या मैंने लिख रखा है तो आप देखिए, तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि यह सिर्फ एक ही पदार्थ का बना होता है। हमारा जो तत्व होता है ना, एक ही पदार्थ का बना होता है। अब एक ही पदार्थ कहने का मतलब यह है कि हमारा जो हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन क्या है, तो एक हमारा क्या है, यह एक पदार्थ है। तो गाइस हमारा जो हाइड्रोजन है, एक ही यहाँ पर एक ही पदार्थ मिले हुए हैं। जैसे आप बात करेंगे तो हाइड्रोजन में जो कण होंगे वे परमाणु हाइड्रोजन के केवल परमाणु जो होंगे वे खाली केवल और केवल हाइड्रोजन के ही परमाणु होंगे। तो हाइड्रोजन के परमाणु मिलकर ही आपको हाइड्रोजन के यहाँ पर यहाँ पर आपको हाइड्रोजन बनाए हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको ये समझना है कि हमारा जो तत्व होता है ना, एक ही पदार्थ का बना होता है। आप ऐसे समझिए जैसे कि आप कभी चाय पिए हैं, जी हाँ आप चाय पिए हैं, दाल जानते हैं, जी हाँ आप दाल जानते हैं, सब्जी जानते हैं। क्या आप चाय पीते हैं तो चाय में क्या एक ही चीज़ मिला होता है? नहीं मेरे प्यारे साथी, चाय भी बहुत सारे चीज़ों से मिलकर बना होता है। और इसके साथ साथ दाल, क्या दाल में एक ही चीज़ मिला होता है? पानी भी मिला होता है, उसके साथ हल्दी भी मिला होता है, मिर्च भी मिला होता है, यानी बहुत सारी चीज़ मिले होते हैं। लेकिन वैसा आपको तत्वों में नहीं होता है, केवल और केवल एक ही पदार्थ का बना होता है। जैसे हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन में जो आपको कण आएंगे ना, केवल और केवल हाइड्रोजन के ही कण आएंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर देखेंगे तो मैंने लिख ही रखा है कि साथ ही इसके रासायनिक एवं भौतिक गुण यौगिक से भिन्न होते हैं। कहने का मतलब ये है कि जैसे आप समझिए यौगिक, यौगिक आपको पता है, तो यौगिक हमारा क्या होता है कि जब दो या दो से अधिक दो या दो चार पाँच छः कितना भी हो, यानी उसको हम कहते हैं दो या दो से अधिक पदार्थ। जब यानी आप ऐसे समझिए कि जब दो या दो से अधिक तत्व मिलकर एक नए पदार्थ का निर्माण करता है, एक या एक से अधिक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं, तो गाइस वो आपको कहलाते हैं यौगिक। यौगिक जैसे आपने हाइड्रोजन का नाम सुना ही होगा, हाइड्रोजन का नाम आपने सुना ही होगा, जैसे आप समझिए हाइड्रोजन का आपने नाम सुना ही होगा। ज़रा सा मैं पेन की कलर चेंज करता हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैं आपने हाइड्रोजन का नाम सुना ही होगा और साथ ही साथ आपने ऑक्सीजन का नाम सुना ही होगा। जब ये दोनों तत्व आपस में मिलते हैं तो आपको क्या बनाते हैं, एच टू ओ। तो हमारा जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, इन दोनों के तुलना में ये क्या है, सबसे अलग है। तो ये आपका क्या है, ये आपका यौगिक है। तो ये क्या है, यौगिक है। तो यौगिक से भिन्न इन दोनों का क्या होगा, यहाँ पर गुण होगा। ठीक है, जैसे आप समझ ही सकते हैं कि आपने कभी चाय पिया होगा, तो चाय पीते हैं यार, तो उसमें आप देखे होंगे कि हमारा जो पानी होता है, पानी और चाय में क्या होता है, बहुत ही भिन्न होता है। ठीक है, तो आप यहाँ पर इजीली समझ पाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप इजीली समझेंगे तो और भी मैंने नीचे लिख क्या रखा है, आप यहाँ पर देखिए, और साइज में इसको मतलब छोटा करता हूँ और आप देख सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि यह केवल एक ही प्रकार के परमाणु से बना होता है। मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि हमारा जो तत्व होता है ना, एक ही प्रकार के परमाणु से बना होता है, जैसे hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, ये सब क्या है, यही सब तो हैं आपके तत्व। और ये सब जितने भी तत्व हैं, इन सब में जो परमाणु होंगे उन तत्वों के जितने, मतलब जैसे हमारा हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, हीलियम है, तो हीलियम में हमारा जो कण, जो परमाणु आएगा वो आप, आपका हीलियम का ही परमाणु यहाँ पर आएगा। तो बस आपको ये ख्याल रखनी है कि हमारा जो तत्व होता है ना, उसका जो छोटा कण क्या होता है, वह हमारा परमाणु होता है। तो गाइस यहाँ पर आपको समझ आई कि नहीं आई? आपसे अगर कोई पूछ देते हैं कि तत्व किसे कहते हैं, तत्व क्या होता है, तत्व से आप क्या समझते हैं, तो सबका मतलब साथ ही एक ही होता है। और जो मैं आपको यहाँ पर बताया हूँ बस आपको वही लिखनी है। तो गाइस क्या आपको तत्व समझ आई? अगर आप मेरी दी हुई जानकारी से आप कुछ सीखते हैं तो यार वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल को चाहिए सपोर्ट। ठीक है, तो गाइस यहाँ पर मैंने दिया है परिभाषा और आप लिख लीजिए। और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। और इसको साइज और छोटा करते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप ले लीजिए, मैंने यहाँ पर साइज इन लोगों का छोटा कर दिया है। तो चलिए आज के वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।